प्रिय छात्रों, आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक में संकलित पाठ Veerbhoomi Par Kuch Din का अध्ययन करेंगे। इस पाठ की लेखिका हैं रुक्मिणी संगल। इनका जन्म 1 सितंबर 1945 को बुढ़ाना, उत्तर प्रदेश में हुआ था। आप एक आधुनिक लेखिका हैं। आपके द्वारा लिखे गए यात्रा वर्णन परक लेख प्रसिद्ध हैं। विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में आपके लेख समय-समय पर स्वतंत्र रूप से छपते रहे हैं। दिनकर के काव्य में जीवन मूल्य आपका शोध प्रबंध है। छात्रों, यह पाठ एक यात्रा वर्णन है। लेखिका ने वीरों की भूमि, वीरांगनाओं की भूमि, सतियों की पवित्र भूमि राजस्थान के प्रमुख ऐतिहासिक स्थलों की यात्रा की थी। उसी यात्रा के संस्मरण को लेखिका ने इस पाठ में बड़े ही रोचक ढंग से प्रस्तुत किया है। इस पाठ में राजस्थान की स्थापत्य कला, मूर्तिकला, वास्तुशिल्प तथा संस्कृति का मनोहारी वर्णन किया गया है। छात्रों, हमारे देश के इतिहास में राजपूताने अर्थात राजस्थान के शूरवीरों की वीरता, पराक्रम, स्वाभिमान तथा स्वदेश प्रेम स्वर्णाक्षरों में अंकित है। राजपूत कुल शिरोमणि महाराणा संग्राम सिंह तथा महाराणा प्रताप के नाम से कौन परिचित नहीं है। ऐसे ही वीरों की जन्मभूमि, कर्मभूमि, त्याग, तपस्या की भूमि राजस्थान का शब्द चित्र इस पाठ में लेखिका द्वारा खींचा गया है। छात्रों, यह पाठ आरंभ करने से पूर्व हम इस पाठ में आए शब्दार्थों तथा मुहावरों को जान लेते हैं। तत्पश्चात एक-एक अनुच्छेद पढ़कर पाठ का उद्देश्य समझने का प्रयास करेंगे। पाठ में आए हुए विशिष्ट शब्द हैं गति, जिसका अर्थ है वेग, अल्पाहार, जिसका अर्थ है नाश्ता, भवन, प्रासाद या महल, आमोद प्रमोद, मनोरंजन, शाही, राजवंशी, मनोहर, सुंदर, समीप, पास, अपभ्रंश शब्द का बिगड़ा हुआ रूप, आकांक्षा अर्थात इच्छा, लौह पथगामिनी, रेल, भांति भांति, तरह तरह की पंक्तिबद्ध, क्रमबद्ध, एक के बाद एक। सन्नद्ध, एकाग्र या व्यस्त, परकोटा, गढ़ या किले की रक्षा के लिए बनाया गया घेरा, जिसके ऊपर टहलने के लिए जगह होती है। मन भावन, मन को आकर्षित करने वाली जौहर। वीर राजपूत स्त्रियों ने दुश्मनों से अपनी लाज एवं प्रतिष्ठा बरकरार करने के लिए अपने आप को अग्निकुंड में समर्पित कर दिया था। उनके इस कार्य को जौहर कहा जाता है। सैलाब, पानी की बाढ़। मुहावरे हैं दृष्टिगोचर होना, दिखाई देना, दस्तक देना, दरवाज़ा खटखटाना। छात्रों, अब हम पाठ को एक एक अनुच्छेद पढ़कर उसके भाव, अर्थ, उद्देश्य को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए पाठ आरंभ करते हैं। गाड़ी अपनी गति से बढ़ रही थी। भटिंडा, हनुमानगढ़, लालगढ़ और बीकानेर होते हुए नागौर पहुँची। यहाँ से मेड़ता पहुँचे तो लगा फिर से पंजाब के आस पास आ गए हैं, क्योंकि कुछ खेत, हरियाली और पशुधन भी दृष्टिगोचर दृष्टिगोचर अर्थात दिखाई पड़ना, पशुधन अर्थात पालतू जानवर जिनमें गाय, बैल, भैंस, बकरी इत्यादि का समावेश होता है, दिखाई देने लगे। सायंकाल होते होते अपना गंतव्य अर्थात डेस्टिनेशन अर्थात जहाँ हमें जाना है, स्टेशन जोधपुर आ गया। आज का हमारा पड़ाव अर्थात ठहराव जोधपुर था। यूँ भी सायंकाल हो चुका था। स्टेशन के समीप होटल में कमरा मिल गया। सामान वहाँ रखकर थोड़ा तरोताज़ा हुए। 22 दिसंबर अल्पाहार कर, अल्पाहार अर्थात ब्रेकफास्ट, सुबह का नाश्ता कर एक ऑटो रिक्शा लेकर अपनी पहली मंजिल उमेद भवन की ओर चल पड़े, जो राई का बाग क्षेत्र में स्थित है। उम्मेद भवन विश्व का विशालतम भवन है। विशालतम अर्थात सबसे बड़ा। विश्व यानी संसार में इससे बड़ा कोई भवन नहीं है। महाराजा उम्मेद सिंह द्वारा निर्मित निर्मित अर्थात बनवाए जाने के कारण होने से उम्मेद भवन कहलाता है। छीतर झील के पास होने से इसे छीतर भवन भी कहते हैं। इसके निर्माण में 20 वर्ष का समय लगा। यह भवन अपनी भव्य अर्थात शानदार एवं उत्कृष्ट अर्थात उच्च दर्जे दर्जे की, उत्तम दर्जे की सज्जा से सज्जित है। सज्जित मतलब सजा हुआ है। इसमें ऐश्वर्य, विलास और आमोद प्रमोद के सभी साधन उपलब्ध हैं। महल के प्रवेश द्वार पर नियुक्त द्वारपाल अर्थात दरबान ने बताया कि महल के 345 कमरों को होटल के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है। एक भाग में शाही परिवार रहता है। होटल में प्रवेश और वहाँ बैठकर चाय या कॉफ़ी का एक कप एक व्यक्ति के लिए कम से कम एक हज़ार रुपया खर्च। कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है। भूतल पर, भूतल अर्थात ग्राउंड फ्लोर पर एक म्यूज़ियम बनाया गया है, जिसमें वहाँ के राजाओं की अनेक क्रियाकलापों की, युद्ध कौशल की अनेकानेक जानकारियाँ चित्रों के माध्यम से प्रस्तुत की गई हैं। भवन का मॉडल भी प्रदर्शित किया गया है। मॉडल अर्थात प्रतिरूप। सब कुछ इतना सुंदर, सजीव, भव्य मतलब आकर्षक या शानदार और मनोहर अर्थात मन को हरने वाला, अच्छा लगने वाला था कि दृष्टि कहीं भी चित्र पर, किसी भी चित्र पर चिपक सी जाती थी। चिपक सी जाती अर्थात जिस जिस चित्र को देखने लगते वहाँ से निगाह हटाने का, नज़र हटाने का मन नहीं होता था, जिसे वहाँ से जबरन हटाना पड़ता था, क्योंकि अभी हमें अपने दूसरे गंतव्य की ओर बढ़ना था। गंतव्य था मंडोर गार्डन। यह उद्यान मारवाड़ की पुरानी राजधानी मांड, मांडव्यपुर के समीप जोधपुर नरेशों द्वारा बनवाया गया था। मांडव्यपुर का ही अपभ्रंश अपभ्रंश रूप मंडोर है। यहाँ बनाया गया भगवान कृष्ण का मंदिर कला अर्थात स्थापत्य कला की उत्कृष्टता अर्थात बड़े ही उत्तम रूप का प्रमाण है। चट्टानों को काट काट कर निर्मित सीढ़ीनुमा उद्यान अर्थात बाग बगीचा दर्शनीय दर्शनीय देखने योग्य है। रानी उद्यान के आगे तीन तलों वाली एक इमारत इसकी प्रहरी जान पड़ती है। प्रहरी अर्थात रक्षक या रखवाला। मार्ग के दोनों ओर जलाशय अर्थात झील या तालाब बने हैं। उद्यान में प्रवेश करते ही वहाँ के लोकगीत गायक, लोकगीत अर्थात स्थानीय जो भाषा का, संस्कृत का गीत होता है, उसे हम क्या कहते हैं? लोकगीत। अपने अपने वाद्यों पर किसी न किसी Hindi या राजस्थानी गीत की धुन छेड़कर पर्यटकों को प्रसन्न कर उनसे कुछ दक्षिणा की आकांक्षा करते जान पड़ते हैं। रानी उद्यान की बाईं ओर पहाड़ी पर एक चट्टान पर वहाँ के वीरों ने देवताओं की विशाल मूर्तियाँ बनवाई। विशाल अर्थात बहुत बड़ी चट्टान को काटकर मूर्तियों को दर्शाया गया है। वह दृश्य अनुपम है। अनुपम अर्थात जिसकी उपमा तुलना न की जा सके, उसे हम क्या कहते हैं? अनुपम। मंडोर गार्डन के दृश्यों से अभिभूत अभिभूत अर्थात अति प्रसन्न, बहुत ही खुश। अभिभूत हम मेहरानगढ़ किले की ओर बढ़ने लगे, जो शहर के मध्य में 400 फीट ऊँची पहाड़ी पर 20 फीट से 120 फीट ऊँची दीवार के परकोटे से घिरा है। इसका निर्माण कार्य चौदह में जोधाजी राव द्वारा करवाया गया था। उसके परकोटे में जगह जगह बुर्जियाँ बनाई गई हैं। इस किले में भव्य अर्थात शानदार बहुत बड़ा प्रवेश द्वार, जयपोल, लोहपोल और फतेहपोल बने हैं। जयपोल तक आते आते ही शहर नीचे रह जाता है क्योंकि ये 400 फीट ऊंचाई पर है।
और हम काफ़ी ऊपर आ जाते हैं। दोपहर की रेगिस्तानी धूप और शाम की चमकती चांदनी में शहर का भव्य व मनोरम अर्थात सुंदर मन को रमने वाला मनोरम दृश्य यहाँ से बड़ा ही मन भावन, मन को भाने वाला, अच्छा लगने वाला दिखाई देता है। ये प्रवेश द्वार जोधाजी राव के विभिन्न वंशजों द्वारा विजय के प्रतीक के रूप में बनवाए गए हैं। द्वारों की दीवारों पर जौहर करने वाली वीरांगनाओं के हस्त चिन्ह भी बने हैं। दुर्ग के अंदर कई भव्य और विशाल भवन हैं, जैसे मोती महल, फूल महल, शीश महल, दौलत खाना, फतेह महल और रानी सागर आदि। कहीं बैठक खाना तो कहीं दीवाने खास, दीवाने आम हैं तो कहीं कला की प्रदर्शनी हेतु पेंटिंग्स एवं दरियाँ भी प्रदर्शित की गई हैं। इसके बाद हम दूसरी पहाड़ी पर स्थित जसवंत थंडा नाम के विख्यात स्मारक देखने चल पड़े। प्रवेश प्रवेश द्वार के एक ओर महादेव का, महादेव अर्थात भगवान शिव का मंदिर है तो दूसरी ओर सरोवर अर्थात बड़ा तालाब या झील। यहाँ अनेक पक्षी भांति भांति की चिड़ियाँ चहचहा कर अपनी प्रसन्नता अर्थात आनंद या खुशी व्यक्त करती हैं। सकारात्मक ऊर्जा पर्यटकों को प्रदान करती हैं, अर्थात उनकी चहक से पर्यटकों में ऊर्जा, उत्साह, जोश का संचार होता है। यह स्मारक 1903 में महाराजा जसवंत सिंह की स्मृति में बनाया गया था। जोधपुर के इन सभी स्थलों की चित्रकला, स्थापत्य कला एवं मूर्तिकला को देखकर भारतीय कलाकारों का सम्मान तथा उन्हें नमन करने का मन करता है। नमन अर्थात प्रणाम करना। अब सूर्य भी अपनी किरणों को समेटकर अस्ताचलगामी हो गया था। अस्ताचलगामी हो जाने का अर्थ है संध्या शाम होने लगी थी। फलतः हमें भी अपने विश्राम स्थल की ओर बढ़ना था। जोधपुर से जैसलमेर रात्र की गाड़ी थी। जोधपुर जैसलमेर एक्सप्रेस से तत्काल का आरक्षण करवा और करवाया और चल पड़े। अगली प्रातः, अगले दिन सुबह मतलब को हम जैसलमेर स्टेशन पर उतरे। समय व्यर्थ न गंवाते हुए हम शीघ्र ही होटल की वैन में बैठ गए और थोड़ी ही देर में होटल के स्वागत कक्ष में आसीन थे।
एक कक्ष में हमारा सामान पहुंचाकर दिन भर का कार्यक्रम होटल के मालिक ने ऐसे निर्धारित कर दिया जैसे किसी पूर्व परिचित अतिथि का। थोड़ी देर के बाद ही नगर भ्रमण की व्यवस्था की गई। नगर भ्रमण अर्थात नगर को घूम घूम कर नगर को देखना, वहाँ के जो ऐतिहासिक स्थल हैं, प्रसिद्ध जो स्मारकें हैं, उनको देखना, उसे क्या कहते हैं? नगर भ्रमण। पहले यहाँ का सबसे बड़ा आश्चर्य देखने गए पटवा की हवेलियाँ। अठारहवीं सदी में शहर के प्रसिद्ध व्यापारी सेठ पटवा ने अपने पाँच पुत्रों के लिए इन हवेलियों का निर्माण कराया था। एक के निर्माण में बारह वर्ष का समय लगा। शहर के मध्य में खड़ी ये पाँच हवेलियाँ कलात्मक वास्तुशिल्प का अद्भुत नमूना है। इनकी छतें बहुत ही खूबसूरत पत्थर के खंभों, स्तंभों पर खड़ी हैं। हवेलियों में पत्थर से बनी जालियों का काम, कई पारदर्शक झरोखे, सोने की कलम से की गई चित्रकारी, सीपी और कांच का कार्य पर्यटकों को आश्चर्यचकित कर देता है। धन्य है, धन्य अर्थात महान वे शिल्पकार जिनके हाथ और मस्तिष्क ने यह करिश्मा करिश्मा मतलब जादू, मिरेकल किया है। आज ही सम का कार्यक्रम भी था। सम एक ग्राम है, ग्राम मतलब गाँव, जो होटल से 11-12 किलोमीटर दूर रेत की चादर पर बसा है। इस सम ग्राम से डेढ़ दो किलोमीटर पहले ही जीप ने हमें उतार दिया, जहाँ कई सारे रेगिस्तानी जहाज अर्थात ऊँट अपनी सवारियों की प्रतीक्षा कर रहे थे। हम भी एक जहाज में सवार हो गए, अर्थात एक ऊँट पर बैठ गए। डर भी लग रहा था, प्रसन्नता भी हो रही थी, उत्सुकता भी। हमारी मंजिल थी सूर्यास्त केंद्र बिंदु, वह स्थान जहाँ से खड़े होकर के सूर्यास्त का अद्भुत नज़ारा देखा जा सकता है। ऊँट की सवारी का यह पहला अनुभव था। ऊँटों की कतारें ही कतारें, सभी पर नर नारी और बाल वृद्ध सवार थे। शायद सभी की हृदय गति वैसे ही धड़क रही थी, अर्थात वैसी सब में थोड़ी घबराहट थी, थोड़ी प्रसन्नता थी, थोड़ी उत्सुकता थी।
जैसी हमारी, फिर भी रोमांचकारी और मनोरंजक। कुछ ऊँट अपनी सवारियों को गंतव्य तक पहुंचाकर वापस आ रहे थे। यहाँ रेत के मखमली गद्दे, जिन पर आपके पाँव पाँच सात अंगुल नीचे धंसते जाते हैं। पंक्तिबद्ध ऊँटों की कतारें, उन पर रंग बिरंगी पोशाकों में आसीन पर्यटक, शायद आसीन मतलब बैठे हुए, शायद अपने गिरने के भय में खोए दम साधे दम साधे अर्थात सांस रोक कर मतलब बड़ी सावधानी से बैठे थे। देखते ही देखते हम सब अपने गंतव्य पर पहुँच गए। क्या अद्भुत दृश्य था। दृश्य अर्थात नज़ारा, सीन, अद्भुत, अनोखा। बच्चों के खिलौने, दूरबीन, चिप्स, कुरकुरे, खाखड़ा, चाट पकौड़े जैसी अनेक वस्तुएँ लिए विक्रेता चलती फिरती दुकानों की तरह घूम रहे थे। अर्थात घूम घूम कर बेच रहे थे, कोई वहाँ किसी की स्थायी दुकान नहीं थी। कुछ राजस्थानी कन्याएँ और स्त्रियाँ लोकगीत सुनाकर पर्यटकों को प्रसन्न करने में निमग्न थीं। अनेक पर्यटक अपने कैमरे के बटन ऑन कर अस्ताचलगामी भास्कर अर्थात सूर्यदेव को कैमरे में बंद करने के लिए सन्नद्ध थे। देखते ही देखते चमकता हुआ सूर्य ताम्रवर्णी तांबे के रंग का अर्थात लाल होकर जल्दी जल्दी दूर क्षितिज में लय लय मतलब विलीन होना होता जा रहा था। साथ ही पर्यटकों के कैमरे में, कैमरों में कैद भी। कुल मिलाकर यह जनसैलाब किसी महाकुंभ की याद ताज़ा करा रहा था। अब सब गाड़ियों की ओर चल पड़े, जो लगभग आधे फरलांग पहले खड़ी थीं। उस मार्ग में चलते हुए उस मखमली फोम के गद्दों की अनुभूति हो रही थी। जीप पर सवार हुए और आ गए, जहाँ सांस्कृतिक कार्यक्रम तथा रात्रि भोज अर्थात डिनर का प्रबंध था। मध्य में अग्नि प्रज्वलित की गई थी, आग जलाई गई थी। तीन ओर दर्शकों के बैठने की व्यवस्था थी तो एक और प्रस्तुति देने वाले कलाकारों का मंच बनाया गया था। उसमें राजस्थान के जाने माने कलाकारों ने वहाँ की लोक संस्कृति को नृत्य नाटिका और गायन के माध्यम से जो प्रस्तुति दी, वह अद्भुत थी। देश विदेश में प्रस्तुत देने वालों का यह संगम संगम अर्थात मेल, दर्शकों को भाव विभोर अर्थात बहुत खुश कर देता, बहुत प्रसन्न कर देता था। रात्रि भोज की तैयारी संपन्न हो चुकी थी। भोजन में राजस्थानी व्यंजन, व्यंजनों, व्यंजन का अर्थ है सुस्वादु पदार्थ, खाद्य पदार्थ, उसे क्या कहते हैं? व्यंजनों की का वैविध्य था। वैविध्य मतलब बहुत सारी वेराइटियाँ थी, बहुत सारे व्यंजन वहाँ पर रखे गए थे। सेल्फ सर्विस, जैसा रुचे, अर्थात जो आपको पसंद आए, जितना आपको खाना है उतना लीजिए, खाइए, आनंद उठाइए की तर्ज पर सब भोजन कर रहे थे। इन सब स्मृतियों के साथ होटल वापस आए। वहाँ से भी सामान उठा, पुनः स्टेशन, वही रात्रि यात्रा और पहुँच गए जोधपुर। जैसलमेर से चित्तौड़ जाने की जाने की यात्रा कर हम 24 दिसंबर को सायंकाल तक चित्तौड़गढ़ पहुँच गए। चित्तौड़गढ़ का नाम आए या चेतक का नाम, तुरंत एक वीर, साहसी और स्वाभिमानी देशभक्त का चित्र मानस पटल पर, अर्थात हमारे मन में, मस्तिष्क में, दिमाग में सजीव हो उठता है, घूम जाता है। और वे स्वाभिमानी देशभक्त कौन थे? महाराणा प्रताप, जिन्होंने चित्तौड़ की रक्षा में अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया, लेकिन आत्मसमर्पण नहीं किया, हार नहीं मानी। किसके आगे? अकबर के आगे। भले ही महलों को त्याग कर जंगल में शरण लेनी पड़ी, बच्चों और परिवार को भूखा रखना पड़ा, विशाल धरती शैया और खुली नील गगन चादर रहा, पर हार नहीं मानी। ऐसे ही एक और देशभक्त और स्वामी भक्त की याद ताज़ा हो जाती है, भामाशाह, जिसने अपनी सारी पूंजी अपने स्वामी सम्राट राणा प्रताप के चरणों में अति विनम्र भाव से रख दी। इसी शहर में मीरा जैसे कृष्ण भक्त, इसी शहर से मीरा जैसे कृष्ण भक्त की यादें भी जुड़ी हैं। यूँ यह छोटा सा शहर है, लेकिन इसके कण कण में वीरता, त्याग और भक्ति भाव भरा दिखता है। यहाँ के बाशिंदों की सहजता, बाशिंदों अर्थात निवासी, सहजता बहुत सीधा साधा सरल स्वभाव, सरलता और भाईचारा देखकर सहज ही यहाँ के महापुरुषों के गुणों की अभिव्यक्ति हो जाती है, जो इन्हें विरासत में मिले प्रतीत होते हैं। विरासत अर्थात जो गुण, वस्तु, धन अपने माता पिता से हमें प्राप्त होता है। दर्शनीय स्थलों में एक विशाल दुर्ग है, जिसके विषय में कहा जाता है कि गढ़ों में गढ़ चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया। अर्थात चित्तौड़गढ़ की बराबरी करने वाला राजपुताने में दूसरा कोई गढ़ या किला नहीं है। इस गढ़ के अंदर मीरा मंदिर, विजय स्तंभ, गौमुखी कुंड, कालिका मंदिर, पद्मिनी महल, जौहर कुंड, कुंभा महल, जैन मंदिर और श्री महाराणा म्यूजियम जैसे अनेक दर्शनीय स्थल हैं। जैन मंदिर में सभी चौबीस तीर्थंकरों की प्रतिमाएँ स्थापित की गई हैं। सभी प्रतिमाएँ श्वेत संगमरमर के आकर्षक पत्थर से निर्मित हैं। पश्चिम की ओर बना रामपोल ही किले का मुख्य प्रवेश द्वार है। जैन मंदिर के सामने ही बड़े से गेट में विजय स्तंभ है, जो महाराणा कुंभा द्वारा मालवा के सुल्तान और गुजरात के सुल्तान के संयुक्त आक्रमण की साहसिक विजय के रूप में बनाया गया। यहाँ जौहर कुंड में रानी पद्मिनी जैसे वीरांगनाओं के जौहर की कहानी भी प्रतिबिंबित है। यहाँ के पार्क में भी महाराणा प्रताप की एक आकर्षक प्रतिमा चेतक पर स्थापित है। राजस्थान के इन तीन शहरों की यात्रा ने एक गीत की गीत की कुछ पंक्तियाँ याद दिला दी। कौन सा गीत है? यह देश है वीर जवानों का, अलबेलों का, मस्तानों का। इस देश का यारों क्या कहना? क्या कहना अर्थात इस देश की बराबरी करने वाला, समानता करने वाला संसार में कोई दूसरा देश नहीं है। यह देश है धरती का गहना अर्थात आभूषण। संक्षेप में यदि यदि मैं कहूँ कि यह वीर भूमि है, जहाँ त्याग भी है, बलिदान भी, शत्रु को परास्त करने का जज्बा भी है तो कला की परख भी, देशभक्ति भी है तो ईश भक्ति भी यहाँ जौहर है तो अपने सत्व का, सत्व व सतीत्व की रक्षा करने का आदर्श भी तो रंच मात्र रंच मात्र में जरा सी भी, थोड़ी सी भी अत्युक्ति अर्थात झूठ न होगी। भारतीय संस्कृति की धनी इस भूमि को हमारा शत शत नमन अर्थात प्रणाम।
तो छात्रों, इस तरह से यहाँ पर यह पाठ Veerbhoomi Par Kuch Din समाप्त होता है। आशा है आपने इस पाठ के भाव और उद्देश्य को अच्छी तरह समझ लिया होगा। धन्यवाद।